हेलो दोस्तों आज हम जिस पैलेस की बात करने जा रहे हैं यह भारत की उन चुनिंदा जगहों में से एक है जिसकी सुन्दरता अनूठी है और वो है मानवी का मशूर विजय विलास महल यह राजसी विजय विलास पैलेस मानवी समूदर तर्ट से पस्चिम में करीब 8 किलो मीटर दूरी पर बना है यह पैलेस कच के महराजाओं ने गर्मियों में ठहरने के लिए इस महल को बनवाया था यह महल 700 एकर शेत्र में फैला है महल के अंदर राजस्थानी और बंगाली इस्थापात्य शैली में बने हुए गुवन है और इसके थ्यास के बारे में बात करें तो महाराव प्रियाग मल जी दूइत्यम इन्होंने ही प्रियाग महल का निर्मान करवाया था इनके पुत्र महारव खंगार जी ने अपने पुत्र विजय राव जी के लिए इस महल का निर्मान 1920 में करवाना शुरू किया और तथा यह 9 साल बाद 1939 में जाकर बना इसलिए उनके नाम पर ही इस महल का नाम विजय विलास पैलेज रखा गया है इस महल का निर्मान लाल बलुए पत्थर से करवाया गया था इसमें राजपूत वास्तुकला के सभी तत्व मौजूद हैं जो मुखे रूप से और्चा और दत्या के महलों की तरह बना हुआ है यह महल संगे मरमर और पानी के फवारे के साथ साथ बहुत ही सुन्दर बनाये गए बगीचों के बीच में बनाया गया है महल के जरूखे छज्जे छत्रिया जालिया दिवारों पर बने भित्ती चित्र दरवाजो और खिर्कियों पर किये गए रंगीन ग्लास वर्क और पत्थरों पर की गई कलात्मक नकाशी सौराष्ट राजिस्थान जैपूर और बंगाल के वास्तुकारों और कारिगुरों द्वारा की गई हैं महल के खंबों पर बना गुबंज किनारों पर बने हुए बंगाल गुबंज रंगीन काच का शुशोभन नकाशेदार पत्थरों की जालियां महल को बहुत ही सुन्दर और देखने लाइक बनाता है महल के ऊपर के भाग पे बनी बालकनी से आप आसपा 248 में हुई थी यह मल राज से इठाट बात नजारत देखने को मिल अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगिए है तो इससे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तब आपको हमारी वीडियो का अगला नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सकें